बांग्लादेश भी पाकिस्तान की तरह कंगाली की तरफ बढ़ रहा है। बांग्लादेश में भी महंगाई पाकिस्तान की तरह बढ़ती जा रही है। तो दोस्तों, क्या बांग्लादेश में भी पाकिस्तान की तरह लोगों को आटे दाल के लाले पड़ने वाले हैं? क्या पाकिस्तान की तरह बांग्लादेश में भी लोगों को लाइन में लगकर आटा खरीदना होगा? यह सवाल इसलिए है क्योंकि बांग्लादेश की इकॉनमी ने भी खतरे की घंटी बजानी शुरू कर दी है। कभी एशिया की तेजी से बढ़ती इकॉनमी से बांग्लादेश अब कर्जे और महंगाई में डूबने वाला देश बनता जा रहा है। हालात तो पहले से ही खराब होने लगे थे, लेकिन पिछले कुछ महीनों में बांग्लादेश में हुए सोशल और पॉलिटिकल अनरेस्ट ने देश की इकॉनमी को बहुत तगड़ा झटका दिया है और इसका सीधा असर बांग्लादेश के आम लोगों पर पड़ता हुआ दिखाई भी दे रहा है। बांग्लादेश में महंगाई ने तेरह साल का रिकॉर्ड तोड़ दिया है। बांग्लादेश में महंगाई आसमान छू रही है। बांग्लादेशी अखबार द डेली स्टार की रिपोर्ट तेरह अगस्त यानी कल की है। यह रिपोर्ट बता रही है कि पिछले तेरह सालों में पहली बार बांग्लादेश में फूड इन्फ्लेशन 14 परसेंट तक बढ़ गया है। फूड इन्फ्लेशन बढ़ने का सीधा मतलब है कि खाने पीने के सामान की कीमतों का बढ़ना, सब्जियों के दाम का बढ़ना, चावल, गेहूं, दाल और दूसरे सामानों का महंगा होना। बांग्लादेश ब्यूरो ऑफ स्टैटिस्टिक्स ने सोमवार को ही फूड इन्फ्लेशन से जुड़े आंकड़े जारी किए हैं। यह रिपोर्ट बता रही है कि जून में महंगाई की दर 9.72 परसेंट थी, जो जुलाई में बढ़कर 14.1 परसेंट तक पहुंच गई। बीएसएस के आंकड़े यह भी बता रहे हैं कि यह केवल फूड आइटम्स के दाम नहीं बढ़े हैं, नॉन फूड आइटम्स की कीमतों में भी इजाफा हुआ है। नॉन फूड आइटम्स इन्फ्लेशन जून में 9.15 परसेंट था, जो जुलाई में 9.68 परसेंट तक पहुंच गया। जुलाई से अगस्त के बीच बांग्लादेश में जबरदस्त सोशल और पॉलिटिकल अनरेस्ट हुआ। इस आसमान छूती महंगाई के पीछे उसी अनरेस्ट को वजह बताया जा रहा है। और सबसे बड़ी बात यह कि बांग्लादेश की सरकारी एजेंसीज इस आउट ऑफ कंट्रोल होती जा रही महंगाई को लेकर अपने हाथ खड़ी कर चुकी हैं। अर्थशास्त्री एहसान एच मंसूर बांग्लादेश सेंट्रल बैंक के नए गवर्नर बने हैं। गवर्नर बनने के बाद उन्होंने कहा कि बांग्लादेश बैंक की मुख्य प्राथमिकता है महंगाई को कंट्रोल करना। लेकिन क्या यह इतना आसान है? यह बांग्लादेश के finance and planning adviser Salehuddin Ahmed के बयान से साफ है। सलेहुद्दीन ने कहा है कि महंगाई दर को घटने में समय लगेगा। यानी बांग्लादेश में अभी ना तो महंगाई घटने वाली है, ना ही लोगों को राहत मिलने वाली है। अब राहत मिले भी तो कैसे? जून तक जो महंगाई दर 10 परसेंट से नीचे थी वो जुलाई में 14 परसेंट को पार कर गई। इसके पीछे देश के हालात भी जिम्मेदार हैं। सोशल अनरेस्ट की वजह से सप्लाई चेन टूट गई है। अब जब सप्लाई ही नहीं होगी तो चीजों के दाम तो बढ़ने ही थे। दुनिया की एक बड़ी रेटिंग एजेंसी ने भी बांग्लादेश को लेकर एक बहुत बड़ी चेतावनी जारी कर दी है। इस ग्लोबल एजेंसी का नाम है S and P. Capital market company S and P ने कहा है कि बांग्लादेश में हुए बवाल का सीधा असर बैंकों और देश के फाइनेंशियल रिफॉर्म्स पर पड़ेगा। एस एंड पी के मुताबिक इस अनरेस्ट की वजह से बैंकों की स्थिति और कमजोर होगी और आर्थिक सुधार की रफ्तार भी धीमी हो जाएगी। बांग्लादेश में चल रहे घमासान को देखते हुए एस एंड पी ने पहले भी इसे लेकर चेतावनी जारी की थी। एस एंड पी का कहना है कि बांग्लादेश की बैंकिंग इंडस्ट्री कमजोर हो चुकी है, उसके पास लिक्विडिटी यानी फंड्स की कमी है, कैपिटल बफर नहीं है, खराब एसेट्स हैं और ऐसे हालात में सेंट्रल बैंक के टॉप ऑफिसर्स का हटना या बदला जाना पूरी इकॉनमी पर असर डालेगा। एस एंड पी का भी आकलन है कि बांग्लादेश में हुए अनरेस्ट और उसके बाद लगाए गए कर्फ्यू की वजह से ही इन्फ्लेशन इतना ज्यादा बढ़ गया है। पिछले दो तीन सालों में बांग्लादेश की इकॉनमी की रफ्तार सुस्त पड़ने लगी है। देश की इकॉनमी की बैकबोन माने जाने वाली गारमेंट इंडस्ट्री का परफॉर्मेंस भी अच्छा नहीं था।
उस हालात में देश में इतने बड़े और हिंसक आंदोलन ने देश की अर्थव्यवस्था को और पीछे धकेल दिया। अमेरिका बांग्लादेश के गारमेंट प्रोडक्ट्स का बड़ा इंपोर्टर है, लेकिन पिछले छह महीने में यूएस ने बांग्लादेश से कपड़ों का इंपोर्ट कम कर दिया है। पिछले आठ महीनों में देश के रेडीमेड गारमेंट्स के एक्सपोर्ट में 16% की गिरावट आई है। अब ऐसे खराब हालत में जब देश में एंटी कोटा प्रोटेस्ट शुरू हुए, जिसने पूरे देश को कई दिनों तक ठप कर दिया, तो देश की इंडस्ट्रीज की तो बैंड बजनी थी। चटगांव पोर्ट बांग्लादेश का सबसे बड़ा पोर्ट है। देश में होने वाले इंपोर्ट एक्सपोर्ट का 90% यही पोर्ट हैंडल करता है। लेकिन जब बांग्लादेश में बवाल हुआ, हिंसा हुई, तो इस पोर्ट पर भी असर पड़ा। यहां भी कामकाज ठप पड़ गया। रिपोर्ट बताती है कि कई कंसाइनमेंट्स पोर्ट पर फंस गए। रिपोर्ट बता रही है कि पोर्ट पर शिप्स की आवाजाही से लेकर इंपोर्ट एक्सपोर्ट में 10 दिनों तक की देरी हो गई। रिपोर्ट्स आई कि 50 से ज्यादा शिप चटगांव पोर्ट के 25 नॉटिकल मील के दायरे में फंसे हुए हैं और यह हालात अब भी पूरी तरह ठीक नहीं हुए हैं। Bangladesh garment manufacturers and exporters association ने 6 अगस्त को बताया था कि अनरेस्ट की वजह से गारमेंट इंडस्ट्री को 270 मिलियन डॉलर्स का नुकसान उठाना पड़ा है। 1 अगस्त की खबर है, बांग्लादेश का फॉरेन रिजर्व केवल एक महीने में 1.3 बिलियन डॉलर्स कम हो गया। जो फॉरेक्स है भी वो केवल 20.48 बिलियन यूएस डॉलर्स का है, जो एक देश के हिसाब से बहुत कम है। बांग्लादेश पर विदेशी कर्ज भी बढ़ चुका है। इस फाइनेंशियल ईयर के पहले 8 महीनों में बांग्लादेश ने फॉरेन डेट के मूल और ब्याज के लिए 2.03 बिलियन डॉलर खर्च किए थे। तो सोचिए क्या हालात हैं बांग्लादेश की इकोनॉमी के। बेरोजगारी और महंगाई तो मुद्दा है ही, बांग्लादेशी टका भी लगातार गिरता जा रहा है। फोर्ब्स की आज की रिपोर्ट है, एक अमेरिकी डॉलर की कीमत एक सौ सत्रह दशमलव चार छह बांग्लादेशी टका के बराबर हो चुकी है। जब पड़ोसी देश में कुछ उथल-पुथल होती है तो इसका असर हम पर पड़ना तय है। बांग्लादेश में भी जब इतना बड़ा अनरेस्ट हुआ तो भारत के भी कारोबार पर असर पड़ा। यहां तक कि बांग्लादेश के इस बवाल का असर ग्लोबल मार्केट पर भी दिखाई देगा। लेकिन एक्सपर्ट्स इसे भारत के लिए एक बड़ी अपॉर्चुनिटी के तौर पर भी देख रहे हैं। उम्मीद की जा रही है कि ग्लोबल एक्सपर्ट्स अब बांग्लादेश के बदले भारत की टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज को प्राथमिकता देंगे। भारत के अलग-अलग राज्यों की टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज इस मौके का फायदा उठाने के लिए तैयार हैं, फिर चाहे वो लुधियाना की इंडस्ट्रीज हो या फिर कर्नाटक की। और सबसे बड़ी बात यह है कि बांग्लादेश के भविष्य को लेकर भी कुछ साफ नजर नहीं आ रहा। बांग्लादेश का सियासी भविष्य क्या होगा, जो सरकार बनेगी वो कितनी स्थिर होगी और वो कैसी आर्थिक नीतियां लेकर आएगी, और अर्थव्यवस्था पर इन सब बातों का सीधा असर पड़ता है। तो कुल मिलाकर बांग्लादेश की इकोनॉमी के नाव में एक दो नहीं बल्कि सैकड़ों छेद हो चुके हैं। तो दोस्तों, आज का ये वीडियो कैसा लगा जरूर बताइए।